साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल Easy Study Pharmacy, जहां दवाइयों की आपको संपूर्ण जानकारी मिलती है। साथियों आज हम आपके बीच डिस्कस करेंगे Aristozyme Liquid। साथियों Aristozyme liquid diastase and pepsin liquid कहते हैं। साथियों इसका 200 ml का सिरप है। साथियों पाइनएप्पल फ्लेवर है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स इसके अंदर हैं। साथियों साथियों Diastase एंड Pepsin Liquid इसलिए कहते हैं क्योंकि जो इसका कंपोजिशन है, each 5 ml contain diastase 50 ml and pepsin 10 mg जो है इसका ये कंपोजिशन है। साथियों साथियों ये अरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी का प्रोडक्ट है। साथियों बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, ये आसानी से जो है मेडिकल स्टोर पे जो है साथियों मिल जाता है। ये 104 रुपीज़ इसकी एमआरपी है। साथियों साथियों सबसे पहले अरिस्टोजाइम के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन के बारे में कि अरिस्टोजाइम है क्या। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे इसके इंपॉर्टेंट यूज के बारे में। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि अरिस्टोजाइम वर्क कैसे करता है, बॉडी पे वर्क कैसे करता है। साथ ही साथ इसके हम साइड इफेक्ट की बात करेंगे, वार्निंग एंड प्रिकॉशन की बात करेंगे, इंट्रैक्शन की बात करेंगे, साथियों डोजेस की बात करेंगे। साथियों जैसा कि एमआरपी पहले ही बता दिया है। तो साथियों सबसे पहले बात करेंगे अरिस्टोजाइम है क्या। तो साथियों अरिस्टोजाइम जो है साथियों क्या है कि Aristozyme liquid contains fungal diastase, जैसा कि अभी बताया fungal diastase, diastase and pepsin का कॉम्बिनेशन है। देखिए ऊपर लिखा भी है सामने, diastase and Pepsin Liquid, ये जो है दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है साथियों। जैसा कि अभी कंपोजिशन भी बताया था, डायस्टेज जो है फोर एम जी है एंड Pepsin टेन एम जी इसमें मिला हुआ है। Aristozyme liquid provide relief from gas. अगर जिसको किसी को बहुत गैस बनती है और गैस की मेडिसिन खा रहे हैं और उसको फ़ायदा नहीं मिल रहा है निरंतर, तो इसके उपयोग से जो है आपको आराम मिलेगा। साथियों relief from gas, heart burn. साथियों होता क्या है, पेट में जब गैस सिक्रीट होती है तो हार्ट की तरफ मतलब ऊपर की तरफ भागती है, तो हार्ट बर्न होता है। और इनडाइजेशन, किसी तरह का भोजन खाते हैं और डाइजेस्ट नहीं होता है, इसमें उपयोग करने वाली ये दवा है। साथियों fungal diastase is a digestive enzyme that helps in carbohydrate digestion. और ये क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट जो होता है उसको डाइजेस्ट करने में बहुत ही मददगार है। It helps in digestion of starch, carbohydrate, fat and proteins. और जो भोजन में जो है स्टार्च होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, फैट होता है, प्रोटीन होता है, जिसकी वजह से इनडाइजेशन होता है जो है, उसको जो है क्या करता है, ये सब डाइजेस्ट करता है। जिसमें भोजन के अंतर्गत आपको जो है स्टार्च मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, फैट मिलती है, प्रोटीन मिलती है, उसको डाइजेस्ट करता है। साथियों ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। साथियों 200 ml की सिरप है, मेडिकल स्टोर पे आसानी से आपको मिल जाएगी, सभी मेडिकल स्टोर पे साथियों। और ये जो है डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत दुरुस्त रखता है और बहुत ही फेमस और बहुत ही पुराना जो है उपयोग में लाने वाली ये दवा है, सिरप है। साथियों तो डिस्क्रिप्शन की बात हो गई, यूजेज की बात करेंगे साथियों, बहुत ही इसके ब्रॉड यूजेज हैं, संक्षिप्त में बताएंगे साथियों। Accumulation of gas in the stomach, कहने का मतलब है पेट में गैस निरंतर बनती रहती है, तो गैस के जो है फार्मेशन को रोकेगा, ये गैस नहीं बनने देगा। और डाइजेशन सिस्टम ठीक नहीं रहता है, इनडाइजेशन अगर होता है भोजन का तो डाइजेस्ट करने में मदद करता है, कहने का मतलब है इनडाइजेशन में उपयोग की जाती है। एंड गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, जिसको किसी को गैस बन जाती है, गैस नहीं बनने देता है। और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स है, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर मतलब साथियों कि डाइजेशन कभी होता है कभी नहीं होता है, तो उस समस्या को दूर करता है। एंड पेनफुल प्रेशर रहता है, पेनफुल प्रेशर ये होता है कि पेट में ऐंठन मरोड़ रही है, लैट्रिन जा रहे हैं तो लग रहा है कि लैट्रिन लगी है, लेकिन जब जाते हैं तो होती नहीं है। ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल करेंगे और आपको आराम मिलेगा। साथ ही साथ साथियों क्या होता है कि स्वेलिंग इन द एब्डोमेन, पेट के अंदर एब्डोमेन में सूजन है उसको दूर करता है, पेट के अंदर स्वेलिंग है उसको दूर करता है, इन्फ्लामेशन है उसको दूर करता है। और फ्लेचुलेंस बनता है, फ्लेचुलेंस मतलब होता है गैस बनती है, फ्लेचुलेंस होता है, पेप्टिक अल्सर होता है उसमें जो है, एंड डिस्पेप्सिया है मतलब भोजन डाइजेस्ट नहीं करता, उसमें ही क्या कहते हैं बहुत लाभदायक है। एंड हिकूपस उसमें उपयोग करने वाली ये दवा है। साथ ही साथ साथियों इसका इस्तेमाल जो डिजीज या पेंक्रियाज जब होती है तो डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं अरिस्टोजाइम सिरप। साथ ही साथ गैस्ट्रिक ट्रबल होता है, मतलब गैस बहुत बनती है और उससे जो है गैस्ट्राइटिस हो जाती है, ऐसे केस में इसका उपयोग किया जाता है। और स्टार के डिसऑर्डर को, स्टार किसी किसी को डाइजेस्ट नहीं होता है, स्टार के डिसऑर्डर में उपयोग किया जाता है। एंड पैंक्रियाटिक डिसऑर्डर में उपयोग किया जाता है। और स्टमक फुलनेस मतलब लगता है स्टमक बहुत भरा भरा है तो उसमें भी उपयोग किया जाता है ये। साथियों बहुत ही अच्छा सिरप है ये, सौखिया भी पिया जा सकता है, जैसे कुछ लोग इसको जो है डाइजेस्टिव सिस्टम जो है दुरुस्त रखने के लिए भोजन के बाद जो है इसको पीते हैं। साथियों ये तो यूजेस की बात हो गई है। साथियों इसके हम कंपोजिशन की बात करेंगे साथियों, जैसा कि अभी हमने बता भी दिया है साथियों आपको। साथियों इसका कंपोजिशन है, each five M L contains diastase fifty M G इसमें मिला है, जिसको हम फंगल डायस्टेज कहते हैं। और साथ ही साथ इसमें जो है पेप्सिन मिला है टेन एम जी साथियों, और जो है वो क्या कहते हैं सिरप बेस इसमें जो है मिला हुआ है। साथियों ये तो कंपोजिशन हो गया साथियों। साथियों इसकी हम डोज की बात करेंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों। जब भी आप परचेज करेंगे, देखिए इसमें लिखा भी है, अदरवाइज हम बता रहे हैं, एडल्ट जो है, एडल्ट मतलब पुरुषों में जो है हेल्दी पुरुष है five M L, five M L मतलब होता है घर में जो चम्मच होता है वन टी स्पून फुल होता है, इमीडिएट लेंगे तुरंत आफ्टर खाने के बाद। कहने का मतलब है adult five M L one teaspoonful immediate after meals.
भोजन या खाना खाने के बाद जो है नाश्ता करने के बाद इसको एक चम्मच लेना है या एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन। साथियों, बच्चों में क्या होता है, 2.5 एम एल कहने का मतलब है half teaspoonful morning and evening दो बार लिया जाता है, आफ्टर मील जो है बच्चों को दिया जाता है। साथियों, साथ ही साथ हम बात करेंगे कि ये अरिस्टोजाइम जो है बॉडी में वर्क कैसे करता है, how to work Aristozyme in the body. साथियों, Aristozyme contains pepsin and fungal diastase, जैसा कि अभी हमने कंपोजिशन में बताया है, that helps break down the molecules of protein. और ये क्या करता है, प्रोटीन के मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन कर देता है, that is available in the food and transform of transform the starch in the food. ये क्या होता है, फूड में दोनों चीज़ें अवेलेबल होती हैं। Aristozyme break the food molecules that help in the digestion process. क्या करता है, ये मॉलिक्यूल को ब्रेक कर देता है, उससे एड मतलब एक तरह से सहायता मिलती है डाइजेस्टिव प्रोसेस में, और उससे जो है क्या होता है, भोजन डाइजेस्ट हो जाता है। And get the relief from health health and digestive process. साथियों, मतलब रिलीफ ये इससे मिलता है, जैसे कि इंडाइजेशन होता है उसमें मदद करता है, फ्लेचुलेंस बनता है उसमें मदद करता है, एंड गैस्ट्रिक ट्रबल होता है उसमें ये मदद करता है, क्योंकि स्टार्च है, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, उसको जो है मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन कर देता है, फैट को ब्रेक डाउन कर देता है, उससे डाइजेस्ट डाइजेशन करने में मददगार होता है। साथियों, इसके हम जो है साइड इफ़ेक्ट की बात करेंगे जो है, तो इसके उपयोग से साथियों साइड इफ़ेक्ट जो होते हैं वो कोई बहुत सीवियर है वैसे साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्षणिक साइड इफ़ेक्ट है, जैसे irritation of the throat and stomach. जब इसको पियेंगे तो इसका ऐसा टेस्ट है कि जैसे पाइनएप्पल खा लेते हैं ना तो जीभ में खराश ऐसी रहती है, वैसे ही जो है क्या होगा कि ये जो है आपकी गले में खराश रखेगा, हमेशा इरिटेशन करेगा। ये एक तरह का साइड इफ़ेक्ट है। तो कहने का मतलब है स्टमक और थ्रोट में इरिटेशन होगा, फीलिंग सिकनेस, और जब पियेंगे लगेगा है हम बीमार हैं, पर ऐसा है नहीं। और डार्क और ब्लैक इसके जो है उपयोग से स्टूल होता है, स्टूल मतलब लैट्रिन जब करेंगे डार्क ब्लैक हो सकती है, और पेट जो है अपसेट टाइप का रहेगा। अपसेट टाइप का ऐसे होगा कि आपको डायरिया टाइप का लगेगा, बार बार लैट्रिन जाने की कोशिश करेगा, लेकिन ये किसी किसी पर्सन को और किसी किसी को कॉन्स्टिपेशन होने के चांस हैं साथियों, और नोजिया के चांस हैं। यही कुछ इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। साथियों, इसके हम प्रिकॉशन की बात करेंगे तो जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं वो इसको सेवन ना करें, और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हैं जो बच्चों को पिलाती हैं वो इसका सेवन ना करें, या फिर जो महिलाएं प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, प्लान कर रही हैं फैमिली का, तो वो इसको ना पिएं, और एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं इससे। और साथियों जो है हाइपर सेंसिटिविटी है, आपने इसको कभी इस्तेमाल किया और आपको सूट नहीं कर रहा है तो ऐसे केस में इसका जो है इस्तेमाल ना करें। साथियों, ये इसके प्रिकॉशन थे। साथियों, इंट्रक्शन की बात करेंगे तो अल्कोहल के बाद इस दवाई का सेवन ना करें, तो इंट्रक्शन विद अल्कोहल साथियों। साथ ही साथ इसका जो है साथियों मेट्रोनाइडाजोल अगर टैबलेट आप खा रहे हैं तो उसके साथ इसका सेवन ना करें। साथ ही साथ जो है एकार्बोज अगर खा रहे हैं एंड मैजिटॉल खा रहे हैं तो उसके साथ इसका सेवन ना करें, तो उसके साथ ये जो है इंट्रैक्शन होने के चांस हैं। साथियों एक बार और बताऊंगा, अल्कोहल के साथ इस सिरप को नहीं पीना है। मैं टैबलेट मेट्रोजिल या मेट्रोनाइडाजोल खा रहे हैं तब नहीं लेना है, एकार्बोज ले रहे हैं तब इसको नहीं लेना है, और मैजिटॉल ले रहे हैं तब नहीं लेना है। साथियों मार्केट में इसके कैप्सूल भी अवेलेबल हैं, छोटे बच्चों के लिए ड्राप भी इसका अवेलेबल है। साथियों बड़ों के लिए सिरप ये जो है अवेलेबल है। साथियों 200 ml का सिरप है। साथियों ये सिरप का बॉक्स है और ये इसकी कांच की बोतल में इस तरह से ये जो है सिरप आता है अरिस्टो फार्मास्यूटिकल का। तो साथियों इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें ज़रूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।